Hello Friends, आप देख रहे हैं अपने चैनल Vision Based Approach इस वीडियो लेक्षर में हम लोग circles related एक question करने वाले हैं तो देखे question कुछी इस तरीके से है In the figure, O is the center of the circle BD, ये देखे BD और ये OD बराबर है CD perpendicular to AB ठीक है? तो हम लोग को angle CAB find करना है मतलब ये निकालना है इस question को आप कई तरीके से कर सकते हैं तो देखे In triangle DOB ये हम दीजेगा Since OB equals to OD EM ने 1 कर लिया ऐसा क्यों लिखा? Radii of the Same circle Same circle का radius है और देखिए BD बराबर OD ये given है माली जे टूग है तो from 1 and 2 हम क्या देख रहे हैं? OB बराबर OD बराबर BD इसका मतलब ये हुआ कि triangle OBD is an equilateral triangle और हम जानते हैं कि equilateral triangle में हर एक angle 60-60 होता है मतलब angle ODB angle OBD angle BOD BOD ये हर एक जो angle होगा ये 60-60 होगा हम लोग जानते हैं कि equilateral triangle में टीनो sides भी वड़ाबर होते हैं और टीनो angle भी equal होते हैं तो ये सभी angle 60-60 हो गया ठीक है ये भी आपका 60 हो गया ये भी 60 हो गया ये एंगल भी आपका 60 हो गया अब दिखिए since CD perpendicular to AB therefore angle OED equals to अगल BAD और ये हर एक जो होगा 90-90 होगा मतलब ये 90 हो गया तो देखिए in triangle BED BED में angle BED कितना है 90 है और angle EBD 60 है तो therefore angle EDB आपका 30 हो गया कैसे भी आइंगल संव प्रोपर्टी ऑफ triangle किसी भी ट्राइंगल में तीनों आइंगल के साम 180 होता है ये कला 90 है 60 आइंगल का 30 हो गया ये आपका आइंगल 30 हो गया अब दिखिए आर्क CB के द्वारा ये आइंगल बन रहा है इसी arch के दोरा यह angle बन रहा है तो angle subjected by the same arch Arch CB के दोरा angle CDB बन रहा है ये angle और इसी arch के दोरा angle CAPB बन रहा है तो यह जितना होगा उतना ही यह भी angle होगा मतलब यह जो angle होगी आपकी 30 degree होगी और यह ही आपका answer हो जाएगा अंगल से यह भी कितना हो जाएगा तो 30 देग्री तो friends इस वीडियो लेक्षर में दाई हैं हमें मिलते हैं next वीडियो लेक्षर में एक अच्छे कंस्टर के साथ अगर यह वीडियो लेक्षर आपके लिए हैलपूल हुआ हो तो आप ने-डिवन को झाल कर सकते हैं